हमारे सब आशु ये जालंधर से स्वागत है आपका आपका नमश्कार मैंड़ जी नमश्कार जी जी अदाब नमई का साथ जी जी अदाब मैंने पूछना है कि जैसे मेरी सेर्थ में बनती खाता पिता बहुतर शीर को लगता नहीं जा है तो एक न मेरे को दाथ की प्रॉबर में जा दाथ पड़ती ना नाइट फॉल होता है सब समझ गये समझ गये तो लिंक की नसे ना कमझे हो लोगी तो खाया पी पीडि को लगता नहीं है ठीक है देखिए जो भी बच्चे बच्चिया धातू के रोग में पीडित है उनको सबसे पहले ये मर्ज बता देना चाहिए जैसे आपने बता दिया या उसकी निशानी भी होती है कि उसके ऐसे पेशेंट के आँखों के ये सरकल जो है ये काले काले नजर आते हैं ये निशानी है कि वाइड डिस्चार्ज धातू रोग और ये मर्द और ओरत दोनों को होता है ऐसे लोगों को सबसे पहले इसकी रोक थाम करनी चाहिए वरना सेहत बनना नामुम्किन है और फिर वो आगे जाके बहुत बड़ी बीमारी होती क्योंकि ये एक ताकत है जो एक कत्रा धातू का साथ खून की बूनों से बनता है साथ कत्रों से साथ डॉप से बनता एक कत्रा और वो इतनी आसानी से निकलने से हमारे जिसम में कमजोरी आना तै होता है तो जिनकों भी ये परिशानी है वो एक गिराम रोजाना गौन बोरिंगा खाएं पानी से और दूर चलता है तो दूर से बच्चे लोगों के लिए ये बहुत फाइदे मन्द है और फिर आप देखेंगे कि आपकी सेहत बनती जाएगी धीरे दीरे और आप एक हस्पुस्ट इनसान नजर आने लगेंगे